हाय फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब जानते हैं एम एस एक्सेल में आप किसी भी प्रोडक्ट की Quantity, उसका रेट और उसका टोटल अमाउंट ऐड करना चाहते हैं तो आप लोगों को क्या करना होता है कि सबसे पहले Quantity किस मेज़रमेंट में है ये चीज़ तय करना होती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल एप्पल, तो एप्पल kg में होते हैं तो मान लीजिए हमने पाँच किलो एप्पल लिए हैं तो पाँच kg लिखना होगा। रेट है तो आर एस डॉट बीस किलो या पचास रुपये किलो या अस्सी रुपये किलो है, तो इस टाइप से आपको फिल करना होगा। और उसके बाद आपको अमाउंट वगैरह देखना होता है तो यहाँ पर आप फार्मूला लगाते हैं इक्वल पाँच किलो सेब अस्सी रुपये के हिसाब से कितने के हो गए, तो आप इसकी गुणा इससे मल्टीपल करते हैं, इसका मल्टीपल इससे करेंगे। तो मल्टीपल करने के लिए आपको एक्सेल में स्टार का यूज़ करना पड़ता है और इसमें एंटर करा तो देखिएगा यहाँ पर दोस्तों आपको एक एरर शो होती है वैल्यू। तो दोस्तों वैल्यू एरर का सॉल्यूशन आपको लेकर आया हूँ। इस टाइप की आपको अगर फिलिंग करना हो जहाँ पर आपको Quantity लिखना हो और रेट के साथ रेट लिखना हो या पीसेस लिखना हो या कुछ भी एक्स वाई जेड, तब आप क्या करेंगे। तो सबसे पहले जहाँ Quantity लिखना है आप इस चीज़ को सिलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद आप अपने कंट्रोल वन प्रेस कीजिएगा, आपको यहाँ पर एक फॉर्मेट सेल का ऑप्शन खुलकर आएगा। ये फॉर्मेट सेल का ऑप्शन आप राइट क्लिक करके भी यहाँ पर राइट क्लिक कीजिए, यहाँ पर फॉर्मेट सेल है, यहाँ से आप नंबर्स पर जा सीधे जा सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर क्लिक करिए और यहाँ पर क्लिक करके भी आप फॉर्मेट सेल पर आएंगे। यहाँ नंबर पर क्लिक करके यहाँ कस्टम पर क्लिक करें आप, और यहाँ जनरल की जगह पर आपको एक चीज़ फिल करना होगी जो मैं आपको अब देने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको फिल करना होगा जो सबसे पहले आप अगर kg वगैरह का यूज़ कर रहे हो तो आपको यहाँ ज़ीरो और ज़ीरो के बाद आपको यहाँ टाइप करना है स्पेस और इन्वर्टेड कॉमा। मान लीजिए kg अभी हम फिल कर रहे हैं तो kg लिखना है, अगर आप पीसेस काउंट कर रहे हैं तो पीसेस लिखना है, यहाँ पर मीटर लिखना है तो मीटर, किलोग्राम या फिर एक्स वाई जेड कुछ भी मेज़रमेंट आप यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिख सकते हैं। इन्वर्टेड कॉमा क्लोज करेंगे और आपको यहाँ पर करना होगा अब ओके। बस इतना काम आपको करना है। अब देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर एप्पल आपने अगर पाँच किलो लिए हैं तो आप पाँच टाइप कीजिएगा, बस आपको kg वगैरह लिखने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिक फिल होगा। वाओ, क्या बात है। यहाँ पर देखिएगा आप ऑटोमेटिक जो भी मैं वैल्यू फिल कर रहा हूँ वो सारा ऑटोमेटिक फिल हो रहा है। तो ये था आपका दोस्तों आज का इस ट्यूटोरियल में हमने देखा कि ऑटोमेटिक आप Quantity या कोई भी चीज़ की पीसेस वगैरह में कैसे लिखेंगे। तो अब यहाँ पर रेट की बात करें तो मान लीजिए रेट हमने अस्सी रुपये या पचास रुपये किलो लिखा है, तो रेट का मेज़रमेंट आप किस तरीके से कर पाएंगे, ये भी चीज़ आप इसी, अ, वीडियो में सीखते चलिए ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए। अब इसके लिए भी आपको इसको सिलेक्ट करना होगा और फिर वही कंट्रोल वन से फॉर्मेट सेल खोलना होगा। यहाँ पर कस्टम पर क्लिक करना है, जनरल को डिलीट करना है इस तरीके से, और यहाँ पर फिर आपको इन्वर्टेड कॉमा यूज़ करना है और रेट अगर जैसा कैपिटल स्मॉल जैसा लिखना चाहें वैसा लिखिएगा। डॉट लगाया हमने और इन्वर्टेड कॉमा क्लोज कर दिया। उसके बाद स्पेस देना है और ज़ीरो देना है ताकि वैल्यूज़ आपकी ऑटोमेटिक ठीक आए। इतना करने के बाद आपको ओके करना है। अब यहाँ पर देखिएगा आप, हमने अस्सी लिखा, ऑटोमेटिक यहाँ पर रेट लिख के आ जाएगा पहले ही, यस, और यहाँ डॉट भी लिख के आएगा साथ में। यहाँ पर मान लीजिए हमारे मैंगो हैं सत्तर रुपये किलो, ऑरेंज हैं नब्बे रुपये किलो, डेट्स हैं एक सौ चालीस रुपये किलो, बनाना है पचास रुपये या पाँच रुपये या जैसा आपका मन करे। ओके, तो देखिएगा दोस्तों ऑटोमेटिक फिलिंग हो रही है। अभी जो प्रॉब्लम आपको मैंने एक दिखाई थी कि अगर हम इनका मल्टीप्लाई करा रहे थे तो एरर आ रही थी। अब हम देखते हैं क्या ये अमाउंट दे पाएगा। यस, तो आप फार्मूला लगाइए एक इक्वल, इसकी मल्टीप्लाई आप इससे कराइएगा और एंटर कीजिएगा। वाओ, देखिएगा दोस्तों आपका ऑटोमेटिक हमारा सारा का सारा वर्क हो रहा है। अब यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक फिल हो चुका है। अब आपको मैनुअली बार-बार टाइप करने की ज़रूरत नहीं है कि kg आपको लिखना हो या पीसेस वगैरह आपको लिखना हो। मान लीजिए पीसेस लिखना होते तब क्या करते आप, तो आप इसको सिलेक्ट ही करते, कंट्रोल वन प्रेस करते, यहाँ कस्टम पर क्लिक करते, जनरल जो आपको मिलता उसको डिलीट करते और डिलीट करने के बाद आप ज़ीरो प्रेस करते, स्पेस देते, इन्वर्टेड कॉमा लगाते और यहाँ पी सी एस, बस इतना काम होता। इन्वर्टेड कॉमा क्लोज करते और आपको बस यहाँ दस पीस आपका सैंपल भी लिख कर आ गया है, दस पीस इस तरीके से लिख कर आएगा और यहाँ पर आप कर दीजिए ओके। देखिएगा दोस्तों बहुत आसानी के साथ आपके पास इन सब का पीसेस में अमाउंट और Quantity आ चुकी है। अगर इसी तरीके से रुपया लिखना होता, वाओ, यहाँ पर मेरे माइंड में अभी एक सवाल आया था कि यहाँ पर रेट की जगह रुपए लिखना होते तब क्या करते। तो भाई आपको करना कुछ नहीं है, इन इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आप जो भी लिख दोगे वो लिख कर आएगा।
फॉर एग्जांपल हिंदी में लिखना है हमें तो रुपया हमने हिंदी में लिख दिए, बस सिंपल सी बात है, इतनी सी बात थी। आपको अब यहाँ रुपए आ गए पचास। अब रुपए देखिएगा दोस्तों, आपको एक चीज़ यहाँ मैं नोटिस करा दूँ, रुपए हमेशा लेफ्ट में आते नहीं हैं, राइट में आते हैं। रेट हमेशा लेफ्ट में लिखा होता है, तो इसके लिए आप गलती ना कीजिएगा। यहाँ पर आप इसको इस तरीके से, क्योंकि मैंने ये एरर इसलिए आपको बताई है ताकि आप समझ जाएं। यहाँ जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आपने जो ज़ीरो दिया है, ये ज़ीरो आप पहले दे दीजिएगा। यस, ये यहाँ पर देना है स्टार्टिंग में, और स्टार्टिंग में ज़ीरो देने के बाद आपको क्या करना है आप समझ ही गए हैं, आपको ज़ीरो और स्पेस, वाओ, बस इतना काम करना है और आपका काम हो गया। वाओ, देखिएगा दोस्तों, अब आपका पचास पचास रुपये के हिसाब से है या मान लीजिए चालीस रुपये, तो आप केवल चालीस टाइप कीजिए, ऑटोमेटिक यहाँ पर आएगा। देखिएगा दोस्तों, यहाँ ऑटोमेटिक हमारा काम करने लगा है। अब क्या ये फार्मूला भी काम करेगा इस पर? जी हाँ, ये काम करेगा। देखिएगा दोस्तों, अ, मैंगो के दो पीस चार, एक पीस चालीस रुपये का है तो दो पीस अस्सी रुपये के ऑटोमेटिक आ चुके हैं। बीस रुपये का एक पीस है तो तीन पीस साठ रुपये के हैं। पाँच रुपये का एक पीस है तो एक पीस पाँच रुपये का आ चुका है। चार रुपये का पाँच पीस, अ, हैं तो चार पंजे बीस, तो बीस रुपये आ चुका है। तो देखिएगा दोस्तों, इस तरीके की अगर आपके सामने प्रॉब्लम्स आती होंगी अब तक तो अब नहीं आएंगी, और ऑटोमेटिक पीसेस और रुपए इस टाइप की चीज़ें आप लोग सीख चुके होंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और अगर अब भी समझ में नहीं आया हो तो ये वीडियो आपको प्रैक्टिस के लिए बिल्कुल फ्री है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इस फाइल को डाउनलोड कीजिए और प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा और बने रहिएगा Hind study points YouTube channel पर।